नमस्कार आप देखें निज्वल इंडिया आपके साथ मैं हूँ काजोन अरायम शुरवात करेंगे खबरों की अलिगर्ण में नगर्णिगम की जमीन पर जबरन कबजा करने वाले लोगों पर बुल्डोजर चला है बता दें कि मंगलबार कॉलिगर्ण नगर्णिगम ने करीब 110 करोड की अवैद जमीन को अतिकर्मन से मुख कराया साथी नगर निगम अधिकारियों ने अवयद अतिकर्मन करने वालों को चेतामनी दी है कि खुद अपना अतिकर्मन हटा ले वरना नगर निगम बलपूरवक कारवाई करेगा सासन की मंसा के अंगूप अवयद अज़कमर को चिनिस करते हुए आज जो इस्वाट टाइक ये गहते हैं एलापूर गडिया में और एलापूर में यहां पर जो भूमी है नो हजाट नास्तों चालिज़ वर्ग मीटर भूम को आज करा रहे हैं हम लोग जिसकी अगर बाजार अलिगरे में मंदिरों पर लाउट स्पीकर लगाकर भजन कीरतन सहीत अन्य धार्मिक गतिविधियों को कराया जाने के मामने ने एक बार फिर से तूल पकड़ लिया है सुरान अलिगर में एबीबीबी सहीत हिंदुवादी संग्चनों और सही जुड़े लोगों ने मार्क हमने चार-पांच दिन पहले सहर के प्रमुक चौराओं पर ऐसे 21 चौराओं पर लाउट स्पीकर चला कर हनुवान चालीसा एबम हिंदु धरम से संबंदित देश भक्ती गीत एबम गीत बजाने के लिए एलान किया था उसके लिए हम लोगों ने कहा था कि हम ये पैसा समा करकर ऐसे 21 इस्थानों पर लाउट स्पीकर बजबाने का काम हनुवान चालीसा चलाने का काम हम लोग करेंगे तो उसके लिए आज धंग संग्रे का कारिकरम किया गया है यह हम लोगों ने अचलताल इस्थित रामलीला मैदान से सुरुवात करके यहां पर सर्व समाज के लोगों से चाहे वो दुकांदार हों चाहे जूता गटने वाले हों चाहे करमचारी हों ऐसे सब लोगों से धंग एकरतित कर रहे हैं 21 लाउट स्पीकरों के लिए अलिगर में UGC द्वारा संचाले संस्थानों की निग्रानी की जाती है इसे थाई समीती ने देश भर के HRD सेंटर्स के प्रदर्शन की तुर्लना की है जिसमें इस समीती द्वारा EMU को दूसरे सबसे बड़ा किंद चुना गया EMU के प्यारों अमर सलीम परिजादा ने बताये कि EMU को एक नया तमगा मिला है देगे अलिगर मुस्ली मिनिस्टी इस्टिटूशन ऑफ एमिनेंस है और एक नया अध्याय और एक नया तमगा अलिगर को मिला है यूनिस्टी ग्रांट्स कमिशन यूमन रिसोर्स डेवल्मेंट सेंटर जो है इसको सेकंड रैंग में ली है HRD सेंटर्स जो हैं कंट्री में यह चाचट सेंटर्स को रिव्यू करा गया उनको परफॉर्मेंस को और यह पीरिड दो हजार पंदर से लेके जो हजार उन्निस तक जो स्टेंडिंग कमिटी जिसको यह टास्क दिया गया था जो मॉनिटर करती है यूजी सी रन इंस्टिटूशन को उसकी साफसरी यहां बताते हैं चले जो पहले पाइदान में जो कैरला यूनिस्ट्री जो है उससे सिभ जीरो पॉइंट जीरो जिसे आप कहसते हैं कॉलिटेटिटिव और कॉलिटेटिटिव टारामीटर्स में जो इंका अपना एक मापदन्ड होता है उसकी वेसिस पर अमेटिम हेमील सिचिरे बीजोपी ने जीत हासल कर लिये दरसल चार बाहर bag BY ऐबस में पाइद न पनी बार बाजीमारी बता देते कि भार्तिय जन्ता पार्टी अपने प्रत्यासी की इमानदारी निष्था पर विश्वास रखते हुए अपना प्रत्यासी की और अपने भार्तिय जन्ता पार्टी के प्रत्यासी के सामने ऐसा प्रत्यासी था जिसका इतिहास रहा है हमेसा लूग, खट्या, डग्या, डेविश इतकी और पूराब। अपने प्रिप्रपार्डायसी, लगातार होिपार्टाों के साथ, पुरे छ्रेटर में जंप्रदोंति, जाहे इतकी जनप्रदी के सारज दनदार हो, जाहे लिदा इतक हो. जाहे उनसे लगातार क weyg से, ईतक् 스트ुप के साथ, दिन रात बीचvisats. बरीली में बीजोपी ने पिर एक बार पर्चम रह रहाया है। जनसी चुनाव में BJP ने एक तरफा जीत हासल की चुनाव में BJP प्रत्याशी और बरीली के पूर्व जिला धैक्ष कुवर महराज सिंग को 4227 مت मिले है जबकि सपा प्रत्याशी और रामकोर के पूर्व जिला पंचायत अधियाक्ष मर्श्पूर एमद मुन्ना को 401 मत मिले वीज़ेपी प्रत्याशी ने 3826 वोट से जित हासल की है हमारा ही बारती जन्ता पर्टी ने मुझे को ठिकर दिया मैं प्रत्याशी हूँ भाजबागा और भाजबागा कुशन ने तरत्वा हमारे परिस्मी कारे करता और मधदाताओं के बीद में जिस तरह से हमारे सब कारिकरता संग्धन के पतातिकारी गयवंतर और मधदाताओं का जो इसने मिला यह जीत कर प्रत्याशी बन गए है इसके बाद क्या प्रात्विट्टें रहेंगी आपकी जनता के लिए ठीकि मैं गाउं से चुड़ा हुआ काड़ करता हूँ महाश्पा का और खुद भी किसान हूँ पेशिय से और गाउं में हमारे स्कूल है हमारे जो अस्पिताल खुल रहे हैं और बहुत सारी चीजह हैं आदणी प्रधानमंत्री कहते हैं हार गर तक जो है सुद्ध पैजल पहुचना चाहिए बिजली पहुची रही है आवास बना है उब तो और अबने वो म्त्य तोड़ा है किस तरीगे की वहाँ पर भी किस तरीके का कार्यारी होगा देखे हमारे वहाँ दो विधायक जीते हैं अबी पांक में से दो विधायक हमारे जीते हैं और हम संगठन हमारा बहुत मजूर है बिजनौर मुरादा बाद से बीजेपी के सत्पाल सेनी ने 5000 वोटों से जादा वोट लेकर जीत हासिल की है जबकि समाजवादी पार्टी की आजय मलिक को 900 वोट मिले बीजेपी की भारी संक्या में जीत हासिल होने के बाद समर्थ को में खुशी के लेहर दौर पड़ी बार्टी जंता पाल्टी के सभी पर्ट्यास वे अज उसके परपज में नगर अद्दर्श जी के नेतित में संजी गुपता जी के नेतित में यहां सपट्टा हुए और मिठाई वितरन का कारेकरम का अक्तराए गया है और इसमें 36 में जो परचन जीत मिली है में 33 सीट होगी इद्यासी जीत के लिए हम सभी कारेकरताओं में खुशी और उल्लाज का महुल है सारनपुर सानिय प्रधारिकारी निर्वाचन शेत्रकर विधान परिश्यद सदसेद चुनाम में भाजपा के मंदना वर्मा ने जीत हासिल कर ली है तो वहीं विपक्ष एक हजार का आकड़ा भी पार नहीं कर पाया वहीं पत्रकारों से बाच्चित के दुरान वंदना वर्मा ने कहा कि हमारी जीत हमारी शीष्ट रतित व्योगी जी और मोदी जी के मैनत का परिणाम है तो वहीं वंदिना वर्मा ने ये भी कहा कि इससे पहले भी हमने 100% विकास किया था और आब आगे भी 101 प्रतीशत विकास करेंगे सितापूर MLC चुनाव में वीजेपी के MLC प्रतियाश्वी परवन सिंग चौहा ने प्रचन्ड जीत हासिल की वहीं प्रवन सिंग चौहा ने अपनी जीत का श्रय पार्टी नेतिव और अपने कारेकर्टाओं को दिया चंपावद के तराईशित टनकपूर से लगी ब्रहमदेव नेपाल सीमा पर स्थापे सीमा निर्धारन पिलर को तोड़ने की कोशिश की गई है वहीं सीमा पिलर पर अंकित स्थभ संख्या को मिटाने का प्रयास किया गया बता दे किस घटना की जानकारी मिलते ही एससबी ने टनकपूर कोतवाली में मुकदमा दर्ज कराया चमपावत पुलिस सधीक शाग देवेंदर पीचा ने मामले की जानकार देते ही बताया कि भार्कनेपाल सीमा पर स्थापेत पिलर संक्या को कुछ अग्यात लोगों द्वारा पहुचाए गए नुकसान से सुरक्षा बलो को गर्ष्थ के दोरान उन्हें पता चला जिसकी रिपोर्ट एससभी तरकपुर ने तुरान तरकपुर कोतवाली में दर्ज कराई वहीं मामला दर्ज होने के बाद पुलिस प्रिशासन और जांच एजन्सिया मामले की जांच में जटी सियम धावी ने कहा कि उत्राखण के जन्ता को प्रतिया आश्वस्त होने के लिए बीजोपी की सरकार ने जो संकल्प दिये हैं वैसे भी संकल्प पूरे होंगे सियम धावी ने कहा कि उत्राखण के जन्ता को पियम मोदी ने आश्वस्त किया है आने वाले पास सालों में तेजी सिर्कास होगा अर दोई के पाली थाना शेत्र के गर्रापुल के पास दो बाई की आमने सामने की चकर हो गई जिसमें एक बच्चा उम्र लगबग एक साल और तता एक ब्यक्ते जो अब सेख तोनों पाली श्यत करहने वाले हैं उनकी डेथ हो गई है और बाके जो चाल लोग भायल है उनको जिलापसाल बेजा गया है पुलिस अन पार्वमों की जान्त कर रही है लगनों में डीजी सक्ती योजना के अंतरगा स्मार्टफोन और टैबलेट विट्वरं समहारू कायजिन किया गया उपकराण हो जाएगा इस से इसको कहते हैं कर लो दुनिया मुठी पूरी विद्या का छेत उनकी मुठी में आ गया और इसे के साथ फिलाल खबरों में इतना ही आप बने रही है निउस्वल इंडिया के साथ